हाई गाईज तो कल शाम को मैं पहुंच गया था घर तो अभी में उठानें से तो मैंने सोचा आज गवण को थोड़ा एक्स्पोर करूंगा तो चाय वाई पी मेंने अब ममने बोला मुझे दो लाके देदो पहले में जूदा पहन होगा अंजी हो गया जूदा उदा निकलते है यह देखो मेरा पुराना गार है यह की देखो निकल देगा कहीं कि तरह दूद लाएंगे तो गाईज यह देखो हमारी अहले देस मजीद इसकी का नश्ट्रक्शन चल रही है अभी देखो तो गाईज पहुंच गया में अपने दुकान पे आराम से बाई यह रहा मेरा बाई आज बहुत दिनों के बाद इसे मिला और यह रहा मेरा दूद का डबा भाई तो बरेशन क्यों है आज इतना तो रास रहा है वास जैवर भाई ने फोन किया था मैं आ रहा हूं वह रही पीछे गाड़ी और यह आ रहा है यह रही अपनी घाड़ी और जान रहा है अभी लोड करने यह देखो और यह हमारा ग्रेव एड़ है यह जैम्य मजीद है यह की लबो एहले जिस मजीद थी यह जैम्य मजीद है हेडि जैशाला खुल आखि तो श्काड़ा जाश खुल ने रहा है धीडा एड़ा श्काड़ा मारा उंसके अले है तो 옆 यह जैए है यह ज्यासित loft on our तो गाइज यावर भाय ने बहुत होर्स किया तो जा रहा है हम लोड करने यह रहा हमारे गवहों का रास्ता इसे पर गुसारा करना पड़ दा है और यह रहा है यावर भाय गाइज हम गाइज तो गाइज देखे सबसे किमती चीज हमारे गाउं में सोना है सोना है सोना ही ही ठीज है झाल झाल जानवार है यहां से हमारा गाहों स्टार्ट होता है तो यह देखे है यहां पर कितने अची विव है और मोसम भी आज बहुत बढ़ी आए यहां से देखिए वहां से ठीक नहीं आ रहा है यहां से ठीक से आएगा गाइज पहुच गया मैं अपने गाहों में अपने महले में यहां से मैं जाता हूँ तो करते हैं इस व्लाग को यही पेंड मिलते हैं नेक्स्ट व्लाग में जो बाके चीज रहे हैं हमारे गाहों में वो भी मैं दिखाओंगा अगले व्लाग में तब तक के लिए अला हाफिज